नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080, आज सावन अधिक मास के कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि और दिन गुरुवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 10 अगस्त सन 2023। आज सूर्योदय सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर होगा। आइए सबसे पहले एक नजर डालते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। Haryana के सात शहरों में बिगड़ेगा मौसम, 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलेंगी हवाएं, हल्की से लेकर मध्यम बारिश की संभावना, फिर एक्टिव होगा मानसून। Haryana सरकार का महिलाओं को बड़ा तोहफा, बताएँगे पूरी अपडेट। नौ में आज कर्फ्यू में आठ घंटे की राहत, जिलाधीश बोले 10 अगस्त को सुबह सात बजे से लेकर तीन बजे तक लोग कर सकेंगे आवाजाही। कैथल में आशा वर्करों का धरना जारी, बोली सरकार ने पूरी तरह से अनदेखी की, कोरोना काल की प्रोत्साहन राशि भी नहीं मिली। गृह मंत्री का 12 अगस्त को जनता दरबार लगेगा, अंबाला कैंट के पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस में सुनेंगे शिकायतें, एक बजे तक पहुँचने वालों की होगी एंट्री। दक्षिण Haryana के महेंद्रगढ़ जिले के नारनौल में कीड़ों ने चट की बाजरे की फसल, दोहान पच्चीसी क्षेत्र के किसान बोले डीसी से मिले, कहा हेलीकॉप्टर से दवा छिड़काव करवाएँ। फतेहाबाद में डीसी ऑफिस पर किसानों ने डाला पड़ाव, बाढ़ग्रस्त सेमग्रस्त इलाकों में समस्याओं पर रोष, बोले दुख की घड़ी में भी काटे राशन कार्ड। Haryana में एमएलए गोपाल कांडा पर ईडी रेड, गुरुग्राम में घर व ऑफिस खंगाला जा रहा, पंद्रह दिन पहले एयर होस्टेस सुसाइड केस से बरी हुए थे। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बोले राजस्थान में जातिगत जनगणना होगी, ओबीसी आरक्षण 27 परसेंट होगा तो मूल ओबीसी को अलग से 6 परसेंट कोटा मिलेगा। Asian champions trophy hockey, Bharat ने पाकिस्तान को चार शून्य से हराया, पॉइंट्स टेबल में टॉप पर भारतीय टीम, पाकिस्तान बाहर, कप्तान हरमनप्रीत ने दागे दो गोल। और वर्ल्ड कप का नया शेड्यूल जारी, नौ मैचों की तारीखें बदल दी गई हैं। भारत पाकिस्तान मैच अब 14 अक्टूबर को, वहीं इंग्लैंड पाकिस्तान अब 11 नवंबर को कोलकाता में भिड़ेंगे। और अब खबरें विस्तार से। Haryana में मौसम विभाग ने सात शहरों में मौसम बिगड़ने की आशंका जताई है। जगाधरी, नारायणगढ़, पंचकुला में मध्यम बारिश और अंबाला, कालका, बराड़ा, छछरौली में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। बारिश के साथ ही जिलों में 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से हवाएँ चलने का भी अनुमान जताया है। मौसम विभाग ने आज से फिर सूबे के अधिकांश जिलों में मानसून एक्टिव रहने की संभावना जताई है। Haryana में बाढ़ से प्रदेश में चार मकान पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए हैं। इसके अलावा बाढ़ के दौरान प्रदेश में सैंतालीस लोगों की जान चली गई है। प्रदेश में तेरह सौ चौबीस सड़कों के करीब दो हजार एक सौ पाँच किलोमीटर एरिया में नुकसान पहुँचा है। इससे कुल मिलाकर तीन सौ अड़तीस रुपए के नुकसान की संभावना जताई गई है। देश में पहली बार यमुना नदी से सटे छह जिलों के लिए Haryana सरकार नई पॉलिसी बनाने जा रही है। इसके तहत यमुना में आई बाढ़ या फिर ज्यादा बारिश से यमुनानगर, करनाल, पानीपत, सोनीपत, पलवल व फरीदाबाद के खेतों में जमा हुई रेत व गाद की नीलामी की जाएगी। इससे मिलने वाली 10 लाख रुपए तक की धनराशि में से एक तिहाई हिस्सा किसान का होगा तो वहीं दो तिहाई हिस्सा सरकार के खाते में जमा किया जाएगा। इस पॉलिसी से किसान और सरकार दोनों को फायदा होगा, क्योंकि यमुना से सटे एरिया में जमीन का कटाव होता है जिससे फसलों को नुकसान पहुंचता है।
Haryana स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एचएसएससी के द्वारा कराया जा रहा है ग्रुप सी भर्ती का सीईटी मेंस एग्जाम विवादों में पहुंच गया है। ग्रुप छप्पन के एग्जाम में एक दिन पहले ग्रुप सत्तावन के पेपर के इकतालीस परसेंट रिपीट होने के बाद अब पचास से अधिक स्पेलिंग मिस्टेक भी मिली है। विपक्ष अब इसको लेकर पेपर लीक में प्रयोग होने वाली कट कॉपी पेस्ट तकनीक होने का शक जता रहे हैं। सांसद एवं कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव रणदीप सिंह सुरजेवाला ने कहा है कि ग्रुप छप्पन व ग्रुप सत्तावन के कुल बारह हजार एक सौ सोलह पदों के लिए छह व सात अगस्त को ही पूरी पेपर प्रक्रिया पेपर लीक माफिया की भेंट चढ़ चुकी है। भर्ती परीक्षा को रद्द करके सभी सीईटी पास तीन लाख उनसठ हजार युवाओं को अवसर देते हुए दोबारा से परीक्षा करवाई जानी चाहिए। वहीं Haryana एसएससी के चेयरमैन सहित सभी सदस्यों को बर्खास्त भी किया जाए। Haryana में ग्रुप सी की भर्ती में ग्रुप छप्पन और ग्रुप सत्तावन के पेपर में इकतालीस सवाल रिपीट होने के मामले को लेकर Haryana कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी का कहना है कि आयोग समीक्षा कर रहा है। इस मामले में पेपर बनाने वाली एजेंसी को नोटिस जारी किया जाएगा। कानूनी राय भी ली जा रही है। वहीं पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि सवाल कॉपी पेस्ट करना बीजेपी जेजेपी सरकार द्वारा पेपर लीक करवाने का नया फार्मूला बन गया है। एचसीएस से लेकर ग्रुप सी और ग्रुप डी तक में अपने उम्मीदवारों को लाभ पहुंचाने को सरकार इस तरह पेपर लीक करवा रही है। वहीं डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने कहा कि इकतालीस सवाल रिपीट होना गंभीर मामला है। वे सीएम मनोहर लाल खट्टर से बात करेंगे। Haryana में हिंसा के बाद बीजेपी नेता बुधवार को नूंह पहुंचे। इसमें भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ के साथ कैबिनेट मंत्री बनवारी लाल, प्रदेश महामंत्री और विधायक मोहन लाल बड़ौली, विधायक संजय सिंह, समय सिंह भाटी मौजूद थे। उन्होंने सर्किट हाउस में अधिकारियों से पूरे हालात की जानकारी ली। हालांकि उन्हें हिंसा से प्रभावित हुए क्षेत्रों में नहीं जाने दिया गया और सर्किट हाउस से ही लौटा दिया गया। ओम प्रकाश धनखड़ ने कहा कि नूंह में हालात अब सामान्य होने लगे हैं। बाजार खुलने का समय धीरे धीरे बढ़ रहा है। दोनों समुदाय के लोग भाईचारे के प्रेम को आगे बढ़ा रहे हैं। पांच सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल नूंह में पीड़ितों से मिलने चाह रहे थे, लेकिन प्रशासन ने इजाजत नहीं दी। नूंह के डीसी धीरेन्द्र खड़खटा ने कहा कि नूंह में वर्तमान में किसी भी सामाजिक अथवा राजनीतिक प्रतिनिधिमंडल को प्रवेश की अनुमति नहीं दी गई है। नूंह में हालात सामान्य व नियंत्रित हैं। हिसार में किसान खरीफ 2022 की सीजन की फसल के मुआवजे की मांग को लेकर धरना दे रहे हैं। किसान आज लघु सचिवालय का घेराव करेंगे। दूसरी ओर प्रशासन का दावा है कि उनतीस करोड़ नौ लाख तैंतालीस हजार तीन सौ पच्चीस रुपए की राशि का क्लेम प्रक्रियाधीन है और उम्मीद है कि इसी सप्ताह किसानों को दे दिया जाएगा। हिसार में छियासठ गांव में ओवर इंश्योरेंस के मामले कृषि एवं किसान कल्याण विभाग तथा केंद्र सरकार के स्तर पर विचाराधीन थे। इनमें से बाईस गाँव के किसानों के क्लेम को प्रशासन जल्दी ही जारी कर सकता है। डीसी उत्तम सिंह ने कहा, राज्य सरकार तथा जिला प्रशासन हमेशा से मुश्किल वक्त में किसानों के साथ खड़ा रहा है और फसलों की खराबी के मामले में उचित मुआवजा राशि किसानों के खाते में दे दी गई है। इसलिए किसान भाइयों को जनहित में अपना आंदोलन समाप्त कर देना चाहिए ताकि लोगों को असुविधा न हो।
Haryana के नूंह में हिंसा के बाद से कर्फ्यू लगा हुआ है। जिलाधीश धीरेन्द्र खड़गटा ने जानकारी दी कि 10 अगस्त को सुबह सात बजे से लेकर दोपहर तीन बजे तक कर्फ्यू में आठ घंटे की ढील दी जा रही है। लोग इस दौरान आवश्यक सामान आदि की खरीद कर सकते हैं। डीसी ने कहा कि नूंह जिला में शांति व अमन चैन बनाए रखने के लिए कर्फ्यू लगाया हुआ है। इस दौरान नागरिक जरूरी सामान आदि खरीद सकते हैं। उन्होंने बताया कि इस समय अवधि के बाद कर्फ्यू लागू रहेगा। आदेशों का उल्लंघन करने वाला नागरिक अगर दोषी पाया जाता है तो भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ अठासी और लागू अन्य सभी प्रासंगिक नियमों के तहत दंड के लिए उत्तरदायी होगा। Haryana विधानसभा के 25 अगस्त से शुरू होने वाले मानसून सत्र को लेकर बुलाई गई कांग्रेस विधायक दल की मीटिंग टाल दी गई है। हिंसा प्रभावित जिलों, खासकर नूंह के विधायकों ने मीटिंग में आने के लिए असमर्थता जताए जाने के बाद पार्टी ने बड़ा फैसला लिया है। अब संभावना यह जताई जा रही है कि मीटिंग अब 15 अगस्त के बाद होगी। इसके लिए अभी से कोई तारीख फाइनल नहीं की है, लेकिन पार्टी सूत्रों का कहना है कि अगस्त के तीसरे सप्ताह में मीटिंग होने की संभावना है। सत्र में प्रदेश की बीजेपी व जेजेपी गठबंधन सरकार को घेरने के लिए कांग्रेस ने विधायक दल की बैठक बुलाई थी। बैठक में विपक्ष के नेता एवं पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ ही सांसद दीपेंद्र हुड्डा भी शामिल होने वाले थे। Haryana के नूंह में हुई हिंसा के बाद गिरफ्तार किए गए राजस्थान के 20 आरोपियों ने बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने पूछताछ में बताया कि हिंसा के दौरान Haryana के गोरक्षक निशाना थे। नासिर और जुनैद की हत्या पर पुलिस की निष्क्रियता से वे नाराज चल रहे थे, इसलिए वे इकतीस जुलाई को कथित तौर पर दोनों की हत्या से जुड़े गोरक्षकों को निशाना बनाने के लिए नूंह आए थे। आरोपियों ने हत्या का बदला लेने के लिए आगजनी करने की बात कबूल की है। उन्होंने बताया कि नासिर जुनैद की हत्या के महीनों बाद और कुछ दिनों तक छिपने के बाद मोनू और उसके लोग हमारा मजाक उड़ा रहे थे। वे हमें चुनौती देते हुए सोशल मीडिया पर वीडियो पोस्ट कर रहे थे। इस पूरे मामले में नूंह पुलिस के प्रवक्ता का कहना है कि Haryana पुलिस राजस्थान में छिपे हिंसा के आरोपियों को पकड़ने के लिए राजस्थान के अधिकारियों के संपर्क में है। Haryana के हिसार के लघु सचिवालय में केंद्रीय ट्रेड यूनियन के आह्वान पर मजदूर और कर्मचारी संगठन पुरानी पेंशन बहाली करवाने, कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने, वेतन बढ़ोतरी, कर्मचारियों की सुरक्षा सहित तमाम मांग को लेकर धरने पर बैठे हैं। कर्मचारियों ने पहले प्रदर्शन किया, ठीक उसके बाद 24 घंटे के लिए पड़ाव डाल दिया गया है। इस महापड़ाव में कई यूनियन के साथ जुड़े कर्मचारियों ने भाग लिया। सभी यूनियन के नेताओं ने मिलकर जिला प्रशासन को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नाम ज्ञापन सौंपा। इस दौरान लंबित मांगों को लेकर सड़कों पर प्रदर्शन किया गया। वहीं कॉमरेड सुरेश ने बताया कि अगर फिर भी सरकार ने हमारी मांगों को लेकर संतोषजनक जवाब नहीं दिया तो आगामी समय में बड़े आंदोलन का भी ऐलान किया जाएगा। Haryana सरकार ने रक्षाबंधन पर महिलाओं को बड़ा तोहफा दिया है। सरकार ने त्योहार पर Haryana परिवहन की बसों में इस साल भी यानी फ्री यात्रा सुविधा देने का निर्णय लिया है। परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने बताया कि विभाग के द्वारा पिछले कई सालों से रक्षाबंधन के मौके पर महिलाओं को मुफ्त यानी फ्री यात्रा सुविधा दी जा रही है। इस साल भी पिछले साल की भांति महिलाएं अपने पंद्रह साल तक के बच्चों के साथ इस फ्री यात्रा की सुविधा का लाभ ले सकती है। यात्रा की सुविधा उनतीस अगस्त को दोपहर बारह बजे से प्रारंभ होगी। यह योजना तीस अगस्त रक्षाबंधन के दिन मध्य रात्रि बारह बजे तक लागू रहेगी। यह सुविधा साधारण व स्टैंडर्ड दोनों तरह की बसों में लागू कर दी गई है।
हिसार में बास एरिया के अनाज मंडी में बुधवार को क्रांति दिवस के अवसर पर भारतीय किसान मजदूर यूनियन खाप और किसान संगठनों की पंचायत हुई। इस महापंचायत में हिंदू, सिख और मुसलमान समाज के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। इसमें सामूहिक फैसला लिया गया है कि वे किसी भी धार्मिक और जातीय दंगे में शामिल नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि हम अपने देश और प्रदेश को इस प्रकार के जातीय दंगों में जलने नहीं देंगे। महापंचायत ने सरकार से मांग की है कि वह मोनू मानेसर और बिट्टू बजरंगी को गिरफ़्तार करे। साथ ही भड़काऊ भाषण देने और वीडियो डालने वालों को सरकार तुरंत रूप से गिरफ़्तार करे। इस पूरे मामले की निष्पक्ष जाँच करे। महापंचायत में खाप नेताओं ने कहा कि प्रदेश और केंद्र सरकार जाति और धर्म के नाम पर लड़ाई करवाकर आपसी भाईचारे को खराब करके अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा को पूरा करना चाहती है, लेकिन देश संविधान से चलेगा। मुस्लिम नेता शाहिद नवादा ने कहा कि सभी बंदे भगवान के हैं, सभी को कर्मों का फल मिलता है। भारत में दो मुख्य लड़ाइयाँ, महाभारत और रामायण से भी सीखने की आवश्यकता है और सभी को मिलकर चलने की ज़रूरत है। किसान नेता मनदीप नथवान ने कहा कि बीजेपी अंग्रेज़ों वाली फूट डालो व राज करो की नीति अपनाकर राज करती है। लोगों को विकास के मुद्दे से हटाकर नू जैसी वारदातें करवाकर चुनाव जीतना चाहती है, जो कि उनकी मंशा को पूरा नहीं होने दिया जाएगा। दक्षिण Haryana के नारनौल में दोहन पच्चीसी के अनेक गाँव के किसानों एवं जनप्रतिनिधियों ने खराब हुई बाजरे की फ़सल के मुआवजे के लिए डीसी को ज्ञापन सौंपा। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व मंत्री राव नरेंद्र सिंह से भी अनेक किसान मिले। उन्होंने मुआवजे की मांग सरकार से की। जिला महेंद्रगढ़ के दोहन पच्चीसी क्षेत्र के गोदबलाहा, खटोटी, भांकरी, हमीदपुर और डोहर सहित कई गाँव के सरपंच व पंचों ने कहा कि खरीफ की फ़सल में बाजरे की मुख्य फ़सल होती है और बाजरे की यह फ़सल इस समय पूरी तरह से पकने को तैयार है, परंतु पूरी फ़सल को कीड़ों ने खा लिया है। नांगल चौधरी हल्के के दोहन पच्चीस के गाँव में कीड़ों का प्रकोप ज़्यादा है, जिसके चलते किसानों को बहुत भारी वित्तीय एवं मानवीय मानसिक नुकसान पहुँचा है। किसानों ने प्रशासन से अनुरोध किया है कि बची हुई फ़सल को बचाने के लिए हेलीकॉप्टर से कीटनाशक का छिड़काव किया जाए, साथ ही किसानों को पचास हज़ार रूपए प्रति एकड़ मुआवजे के रूप में भी दिया जाए। वहीं दूसरी ओर अटेली क्षेत्र के किसानों ने पूर्व मंत्री राव नरेंद्र सिंह से मुलाकात कर बाजरे की फ़सल में लगे कीड़ों के प्रकोप के बारे में बताया। इस पर पूर्व मंत्री ने सरकार से मांग की कि किसानों की बाजरे की फ़सल पर ड्रोन से दवाई का छिड़काव करवाया जाए, वहीं किसानों को खराबे का नुकसान भी दिया जाए ताकि किसानों की कुछ भरपाई हो सके। Haryana के फतेहाबाद में बाढ़ व सेमग्रस्त क्षेत्रों के किसानों की मांगों को लेकर संयुक्त किसान मजदूर मोर्चा द्वारा डीसी दफ्तर पर पड़ाव डाला गया। बीस सूत्रीय मांगों को लेकर किसानों व मजदूरों ने प्रदर्शन किया और सरकार व प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी कर रोष जताया। दूसरी तरफ़ पगड़ी समाल जट्टा किसान संघर्ष समिति ने 18 अगस्त को डीसी कार्यालय के बाहर पक्के मोर्चे की चेतावनी दी है। उन्होंने कहा कि एक महीना से फतेहाबाद का आधा हिस्सा भयंकर रूप से बाढ़ की चपेट में है, जबकि भट्टू का इलाका सेम की चपेट में है। हज़ारों एकड़ ज़मीन में अभी भी बाढ़ का पानी खड़ा हुआ है। बाढ़ से हज़ारों ढाणियाँ और गरीब बस्तियाँ पानी में डूबने से मकानों में दरारें आ गई हैं तो वहीं रहने लायक मकान भी नहीं बचे हैं। गरीब बस्तियों में पीने का साफ़ पानी तक उपलब्ध नहीं है, साथ ही खाने का राशन तक नहीं है। उन्होंने कहा कि सरकार संकट की इस घड़ी में कोई राहत देने के बजाय राशन कार्ड काट कर जले पर नमक छिड़कने का काम कर रही है। बाढ़ की वजह से इलाके में अनेक तरह की बीमारियाँ आई हुई है। बीमारियों का इलाज करना तो दूर, मच्छर मार दवाइयों तक का छिड़काव भी नहीं किया जा रहा है। इसलिए मांगों को लेकर आज यह पड़ाव डाला गया है। उन्होंने कहा कि जल्द सुनवाई न होने पर आंदोलन और तेज किया जाएगा।
एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन यानी ईपीएफओ ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए इंटरेस्ट जमा करने की प्रोसेस आरंभ कर दी है। हाल ही में सरकार ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए प्रोविडेंट फंड यानी पीएफ अकाउंट पर आठ दशमलव एक पाँच परसेंट की दर से ब्याज की मंजूरी प्रदान कर दी है। आप अपने रजिस्टर्ड मोबाइल से निन्यानवे छियासठ जीरो चार सौ चौवालीस पच्चीस पर मिस्ड कॉल देकर पीएफ बैलेंस जान सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ शेयर बाजार में बढ़त देखने को मिली है। सेंसेक्स एक सौ उनचास अंक चढ़कर पैंसठ हजार नौ सौ पिचानवे के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी में इकसठ अंकों की तेजी दिखाई दी और ये उन्नीस हजार छह सौ बत्तीस के स्तर पर बंद हुआ। वहीं एक डॉलर का रेट बयासी रुपए बानवे पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। वहीं भारतीय सराफा बाजार में सोना और चांदी सस्ता हुआ है। चौबीस कैरेट के दस ग्राम सोने की कीमत की बात करें तो उनसठ हजार दो सौ सैंतालीस रुपए पहुंच गई है। वहीं बाईस कैरेट प्योरिटी वाला दस ग्राम सोना चौवन हजार दो सौ सत्तर रुपए का हो गया है, जबकि नौ सौ निन्यानवे शुद्धता वाली एक किलो चांदी की कीमत सत्तर हजार पाँच सौ सत्ताईस रुपए प्रति किलो पहुंच गई है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना Haryana का सबसे बेहतरीन news channel C W B Hindi news. नमस्कार।